नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss 18 के घर के अंदर दूसरे हफ्ते का नॉमिनेशन टास्क आ चुका है और दूसरे हफ्ते के नॉमिनेशन टास्क के खत्म होने के बाद कौन-कौन से सदस्य हैं जो कि घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटेड हैं, आज के खास रिपोर्ट में आप सभी दर्शकों के सामने यही बात बताने वाले हैं दोस्तों पूरे विस्तार से। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों बिल्कुल भी। Bigg Boss 18 के घर के अंदर दूसरे हफ्ते में नॉमिनेशन टास्क के खत्म होने के बाद पांच Contestant जो हैं वो Nominate हुए हैं घर से बेघर होने के लिए, जिनमें आपको बताना चाहते हैं दोस्तों नॉमिनेशन की प्रक्रिया पहले क्या थी। नॉमिनेशन की प्रक्रिया के दौरान घर को एक नगरी में तब्दील कर दिया गया, गार्डन एरिया को एक नगरी में तब्दील कर दिया गया जिसका नाम था खतरा नगरी। जी हाँ, खतरा नगरी में तब्दील कर दिया गया था, जिसमें आ, आपको बताना चाहते हैं प्रोमो में दिखाया जा रहा है कि अविनाश मिश्रा और श्रुतिका अर्जुन जो हैं वो सेलर की भूमिका निभा रहे हैं और बाकी Contestant जो हैं वो खरीदार बने हुए हैं। अब ऐसे में यहाँ अविनाश मिश्रा कहते हुए नजर आते हैं श्रुतिका से कि वो शिल्पा और साथ ही साथ यहाँ पर करणवीर मेहरा और हेमा जी को Nominate करना चाहते हैं, क्योंकि उनका पर्सनल दुश्मनी है उनके साथ और जब उनकी लड़ाई किसी के साथ होती है तो इसमें ये लोग जो है बिल्कुल कुछ नहीं बोलते। और वहीं श्रुतिका अर्जुन जो हैं यहाँ मतलब अविनाश की बातों में हाँ कहती है और हाँ कहे कहती है और साथ ही साथ कहती है कि ठीक है, सही बोल रहे हो तुम, ये बात जो है वो बोलती है। अब आपको बताना चाहते हैं दोस्तों घर से बेघर होने के लिए कौन-कौन से Contestant जो हैं वो Nominate हुए हैं। तो बताना चाहते हैं पहली Contestant शिल्पा ही हैं, जिसको आपने फूट फूट कर रोते हुआ देखा प्रोमो में, और वो बार बार कह रही है कि उनकी पर्सनालिटी वैसी नहीं है वैस जैसी कि तुम सोच रहे हो अविनाश, मेरी पर्सनालिटी वैसी नहीं है जैसे तुम सोच रहे हो और मेरी पर्सनालिटी उतनी भी नेगेटिव नहीं है, मैं जहां मुझे लगता है वहां मैं बोलती हूं, ये बात जो है वो कह रही हैं। और करणवीर मेहरा भी समझाते हुए नजर आ रहे हैं अविनाश मिश्रा को और साथ ही साथ यहां पर बताते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन उनकी एक लड़ाई जो है वो होती है। हेमा जी नॉमिनेटेड हैं, ऐसी सारे के सारे Contestant जो हैं, तीन Contestant जो है ये तो Nominate हो चुके हैं। अब इसके अलावा कौन से Contestant है जो Nominate हो सकते हैं, तो बताना चाहते हैं दोस्तों ऐसे कई सारे Contestant हैं, जैसे कि आप सभी दर्शकों को बताना चाहते हैं चुम दरंग हो सकती हैं, चुम दरंग जो है वो Nominate हो सकती हैं। इसके अलावा आपको बताना चाहते हैं एक और Contestant जो है घर से बेघर होने के लिए Nominate हो सकता है और वो हो सकता है विविन सेना। जी हाँ, विविन सेना भी घर से बेघर होने के लिए Nominate हो सकते हैं। तो ये चीज़ें आप सभी दर्शकों को देखने को मिलेगा दोस्तों अपकमिंग नॉमिनेशन की प्रक्रिया के दौरान। Nominate हुए हैं ये सारे के सारे Contestant. तो आप सभी दर्शक इनमें से किसे सबसे ज़्यादा वोट करना चाहेंगे, कमेंट के थ्रू आप हमें ये बात तो ज़रूर बताएं दोस्तों। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट दोस्तों।